सो हे गाइस, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel my technical monu में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि गाइस अगर आप लोग भी india post payment bank में अपना खाता खुलवाएं हैं तो आप लोग अपने atm card के लिए या डेबिट कार्ड के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ एंड गाइस लाइव प्रूफ सब कुछ करके दिखाने वाला हूँ। तो उसके लिए आप लोगों को वीडियो को स्टेप बाय स्टेप लास्ट तक वॉच करना है, तभी आप लोग समझ पाएंगे, नहीं तो आप लोग नहीं समझ पाएंगे। सबसे पहले आप लोग को क्या करना है, सबसे पहले आप लोगों को अपने प्ले स्टोर एप्लीकेशन पर जाना है गाइस। यहाँ पे प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पे आप लोग को सर्च कर देना है I P P B. I P P B search करने के बाद दोस्तों यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे जो एप्लीकेशन आप लोगों को दिखाई देगा, आप लोगों को इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है अपने मोबाइल फ़ोन में। जब गाइस इस इस एप्लीकेशन को आप लोग डाउनलोड करेंगे तो दोस्तों जब आप लोग इसको बनाएंगे तो बनाने में अगर आप लोग को कोई दिक्कत आएगा तो गाइस आप लोगों को क्या करना है, अगर आप लोगों को इस एप्लीकेशन को बनाने में दिक्कत आ रहा है तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक वीडियो का लिंक दे दूँगा। उस वीडियो में मैं पूरा कंप्लीट बताया हूँ कि india post payment bank application को, इस एप्लीकेशन को कैसे बनाया जाता है। तो दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, उस वीडियो को जाके आप लोगों को देख लेना है। जब गाइस आप लोग उस वीडियो को देख के इस एप्लीकेशन को पूरे तरीके से बना लेंगे, एम पिन वगैरह सब कुछ सेट कर लेंगे, तो दोस्तों आप लोगों को यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद आप अब आप लोगों को अपने इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। गाइस जब आप लोग इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा सा इंतजार करना है। तो दोस्तों आप लोग अपना जो एम पिन बनाए रहेंगे उस एम पिन को आप लोगों को यहाँ पे डाल देना है। एम पिन को डालने के बाद दोस्तों अब आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को यहाँ पे थोड़ा सा इंतजार करना है। और दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे ऐसा इंटरफेस आएगा और दोस्तों आप लोग यहाँ से देख भी सकते हैं कि गाइस आपके बैंक में कितना पैसा है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे गाइस मेरे बैंक में गाइस दो तीन रुपये अट्ठाईस पैसे हैं। तो दोस्तों अब आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को यहाँ पे नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आप लोगों को एक ऑप्शन दिखेगा गाइस, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं रुपया डेबिट कार्ड, तो आपको इस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे गाइस लिखा है रिक्वेस्ट virtual debit card, तो दोस्तों आपको इस पर क्लिक करना है। तो दोस्तों जब आप लोग उस पर क्लिक कर देंगे, क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे आप लोगों को एक ऑप्शन आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे गाइस लिखा है I agree to the terms and condition, आप लोगों को यहाँ पे लिखा हुआ आएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। गाइस आपको इस पर क्लिक करने के बाद गाइस आप लोगों को यहाँ पे नीचे कंफर्म का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे गाइस लिखा है कि गाइस आप जब अपने atm card के लिए यहाँ पे जब आप कंफर्म करेंगे तो दोस्तों आपके बैंक से पच्चीस रुपया कट जाएगा। तो दोस्तों, दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे कंफर्म कर देना है। कंफर्म जब आप लोग करेंगे तो आपके बैंक से पच्चीस रुपया कट जाएगा। उसके बाद आप लोगों का atm card आप लोगों के सामने आ जाएगा। आपको यहाँ पे कन्फर्म पे क्लिक करना है। गाइस कंफर्म पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, आप लोग अपना ये ओटीपी जो है यहाँ पे डाल दीजिएगा। ओटीपी डालने के बाद यहाँ पे आप लोग को सबमिट पे क्लिक करना है। जब आप लोग सबमिट पे क्लिक करेंगे सबमिट पे क्लिक करने के बाद गाइस आप लोगों के सामने यहाँ पे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। गाइस अब आप लोगों को यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आप लोगों को, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे गाइस लिखा है व्यू कार्ड डिटेल्स, तो आप लोगों को इस पर क्लिक करना पड़ेगा। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस आप लोगों को यहाँ पे फिर से अपना एम पिन डाल देना है। यहाँ पे अपना एम पिन आप लोगों को फिर से डाल देना है। एम पिन डालने के बाद आप लोगों को कन्फर्म पे क्लिक करना है। कन्फर्म पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको थोड़ा सा इंतजार करना है। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो है गाइस मेरा यहाँ पे वर्चुअल डेबिट कार्ड, यहाँ पे जो है atm card मिल गया। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे atm card का ए नंबर है और गाइस यहाँ पे एक्सपायरी डेट भी atm card का दिया है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मेरा atm card मिल गया है। तो दोस्तों आप लोग इसी प्रकार से अपने india post payment bank के atm card को इसी प्रकार से पा सकते हैं। गाइस मैं आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर गाइस आप लोगों को वीडियो समझ में आ गया तो आप लोग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।